ओम स्यंति जिस तरह भगवान ने हमें पाला, उसी तरह हम दूसरों को पालें कितने भाग्यसाली हैं वो आत्माएं जो प्रभु पालना में पल रहे हैं प्रभु पालना पाकर, जिनोंने दूसरों की पालना करना सीख लिया है वे सच मुझ महान बन जाते हैं, वे पूरवज बन जाते हैं उनके द्वारा जनम जनम भी अनेकों की पालना होती है बाबा ने हमें पाला प्यार देकर बाबा ने हमारी पालना की बहुत अच्छी गाइडेंस देकर उसने हमारी पालना की बहुत बहुत अच्छी समय पर टचिंग देकर शक्तियां देकर हम भी दूसरों की पालना करना सीखें जहां दूसरों की पालना बहुत अच्छी होती है महां सेवाओं में रोनक रहती है चार और हरियाली रहती है सभी का मन प्रेम और आनन से भरबूर रहता है और जहां पालना का अभाव रहता है महां लोगों में दूरी रहती है संगठन में एकता का अभाव दिखाई देता है सूखा पन न जराता है सेवाओं की सफलता के लिए भी पालना आवस्चक है हम एक पोधा भी लगाते हैं उसकी पालना करते हैं उसको पानी देते हैं धूप का ध्यान रखते हैं उसकी सुरक्सा भी करते हैं चिडिया पस उपक्सि उसे खा न जाएं, हम भी, जो पोधा लगाते हैं, जिन आत्माओं को बाबा का बनाते हैं, उनको सीचना, उनकी पालना करना, उन्हें आगे बढ़ाना, उन्हें अवसर देना, उनकी योगताओं का लाब उठाना, या उनको योगे बनाना, ये सब पा पालना हमें देनी हैं सबको, इसका भी हमें बहुत ध्यान रहे, कई आत्में डायरक्ट प्रभू पालना का अनुभव नहीं कर पाते हैं, प्रन्तु हमारे द्वारा उन्हें इस वर ये पालना की अनुभुती हो, उन्हें वही अलोकिक, आत्मिक प्रेम मिले, उन्हें समधान कर पाएं, उन्हें मदद दे पाएं, ये बहुत सरेष्ट पालना है, जिसे सबको पालना देनी हैं, उसे दो गुनों को विसेश रूप से अपने जीवन में धारन करना होगा, एक रहम भाव, दूसरा सहयोग देने की व्रत्ति, हमें सबको सहयोग देना है, क्योंकि जो आत्माएं हमारे पास आई हैं, वो संपूर नहीं हैं, वो प्राप्त करने आई हैं, वो समस्याएं लेकर आई हैं, वो विसेविकार और पापों की बड़ी बड़ी गठरियां, बोज की गठरियां अपनी सिर पर लेकर आई हैं, हमें उन्हें हलका करना है, हमें उनके ब बहुत स्रेश्ट पालना हम कर रहे हैं। और हमारे पास आकर कोई भारी हो जाए, कोई डिस्टर्ब हो जाए, हमारी बास सुनकर किसी के दुख वड़ जाएं, तो समझो, हमारे अंदर पालना का गुण संसकार नहीं है। बाबा भी चाहते हैं, जैसे मैंने सब महानात्माओं की पालना की है, अब ये महानात्माएं अपने दूसरे छोटे भाई बहनों की बहुत अच्छी तरह पालना करें, तो पालना करने को अपनी नेचर बनाएंगे। आज सारा दिन हमें संसार की पालना करनी है, प्रकरती की पालना करनी है और ये पालना होती है vibrations दे कर सभी को ख्याल रहे संसार में और पालना भी दूसरे मनुस्च दूसरों को दे सकते हैं कोई सायोग भी देते हैं कोई दूसरों को medically बहुत support करते हैं कोई और बहुत तरह की साहता दूसरों को करते हैं हम जानते हैं रंतु vibrations देना vibrations देकर वायु मंडल को पवित्रोर पावर्फुल बनाना vibrations देकर निरास आत्मा को दिल सिकस्थ हुई आत्मा को जो बहुत सब कुछ अपना गवा चुकी है उसको फिर से खुशी देना उसके जीवन में आसाओं की किरन जगाना जो आत्माएं सुसाइड करने को तैयार हैं उन्हें नव जीवन देना ये पालना हम वाइब्रेशन्स देकर ही करते हैं तो आज सारा दिन हम अभ्यास करेंगे मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ गलोब के उपर इश्थित हूँ परमधाम में सर्वशक्तिवान बाबा है उसकी सक्तियों की किरने मुझ पर आ रही हैं मुझ में समा रही हैं और फिर मुझ से चारों और फैल रही हैं फैलाएंगे सारा दिन और संकल्प देंगे संसार को सभी आत्माएं सुखी हो जाएं दुखों से मुक्त हो जाएं श्यान्त हो जाएं निर्भे हो जाएं आज सारा दिन विश्व की ये पालना करते रहना है Om Shanti